Hello friends, welcome to Studybuzz. काफी सारे एमबीए एस्पिरेंट्स का एक रेगुलर कमेंट आता है, काफी सारे स्टूडेंट्स ये बात कॉन्स्टेंटली पूछते हैं, सर हमें टॉप 50-60 MBA colleges बता दो इंडिया के, उनकी Location क्या है, उन colleges की प्लेसमेंट कैसी रहती है, उनकी Cutoffs क्या है, कौन-कौन से एग्जाम वो एक्सेप्ट करते हैं, उन colleges की फीस क्या रहती है। तो इस वीडियो में मैं आपको अराउंड टॉप 60 MBA colleges बताने वाला हूं, उनके बारे में इंपॉर्टेंट चीजें बताने वाला हूं, जिससे आप एक बेटर डिसीजन ले पाओगे एंड आपके सामने एक रेडी लिस्ट होगी जब भी आपको देखना होगा कौन-कौन से मेरे ड्रीम colleges हैं। तो ये वीडियो बहुत ध्यान से देख लेना, इसके नोट्स प्रॉपरली बना लेना ताकि ये आपके लिए एज अ रेफरेंस काम करता रहे। So my name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि ऐसे जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं उसके नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। इसके साथ ही हमारी एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सकते हो स्टडी बस की। जैसी आप एप्लीकेशन डाउनलोड करते हो वहां पे आप साइन अप करोगे तो असाइंड कोर्स में आपको भाई फ्री मॉक्स मिल जाते हैं, कैट एंड जितने भी एग्जाम्स हैं उनके आपको मिनी वीडियोस मिल जाते हैं जिसके थ्रू आप देख सकते हो किस तरह से उनकी प्रिपरेशन की जाती है। इंस्टाग्राम पे हम डेली भाई GK updates, quant shortcut, vocabulary words update करते रहते हैं। अगर आप एक कैट एमबीए के सीरियस एस्पिरेंट हो तो हमारा full fledged detail pen drive course भी आ चुका है। उस पेन ड्राइव कोर्स में आपको भाई वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल बेसिक से लेके एडवांस तक, आपको कंप्लीट ई बुक्स मिलते हैं, बिल्कुल इंटरेक्टिव ई बुक्स मिलती हैं जिसके थ्रू आप भाई प्रैक्टिस कर सकते हो, उनके डिटेल सॉल्यूशन आपके सामने अवेलेबल होते हैं एंड जितने भी आपके मेजर एग्जाम्स होते हैं उन सबकी test series with detail solution and analysis आपको प्रोवाइड की जाती है। साथ में आपको भाई पूरा पूरा एक स्टडी प्लानर दिया जाता है, एक पोर्टल दिया जाता है जहां पे भाई आपकी पूरी की पूरी परफॉर्मेंस रिकॉर्ड होती है, आपको डेली जीके अपडेट्स मिलते हैं, सारे के सारे एग्जाम कवर होते हैं एंड पूरी प्रिपरेशन के टाइम कहीं पे भी आपको डाउट आता है तो 24/7 डाउट फोरम हम लोग आपको प्रोवाइड करते हैं एंड आपका जो पूरा कोर्स होता है वो बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक जाता है। तो आप अगर प्रिपरेशन करना चाहते हो तो आप Quants, Verbal, LRDI, जीके का इंडिविजुअल कोर्स भी ले सकते हो। अदरवाइज आप भाई कॉम्बो कोर्स ले सकते हो कैट या एमबीए का, जिसमें आपको जीडीपीआई वैट कॉम्प्लीमेंट्री मिल जाता है। तो अगर आप एनरोल करना चाहते हो तो वेबसाइट पर जा सकते हो studybuzz dot co dot in and यहाँ पे जैसे ही आप ऑर्डर करोगे आपको भाई 5 टू 6 डेज में आपकी पेन ड्राइव किट आपके घर पे आ जाएगी। एंड अगर आपको ये देख रहे हैं नंबर ऑफ मॉक्स कितने मिलेंगे तो यहाँ पे वो मेंशन्ड है, स्टडी प्लानर आपको दिया जाता है। तो अगर आपको डेमो लेक्चर्स भी देखने हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है लिंक। इसके साथ ही हमारा हेल्पलाइन नंबर है double nine five eight nine three double seven zero five, इस पे भी आप कॉल करके मैसेज करके अपनी क्वेरी को सॉर्ट कर सकते हो। तो भाई अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले भाई मैं colleges की लिस्ट स्टार्ट करने से पहले, colleges के बारे में बताने से पहले कुछ चीजें आपको क्लियर कर देता हूं। ये कोई रैंकिंग की वीडियो नहीं है। यहाँ पे मैंने जो colleges लिखे हैं, ऐसा नहीं है कि अगर कोई कॉलेज 10 पे है और दूसरा कॉलेज 15 पे है तो इसका मतलब मैं उनको रैंक कर रहा हूँ, नहीं, मैंने एक सिस्टम से पूरी पूरी वीडियो बनाई है। तो भाई colleges की रैंकिंग नहीं है, टॉप 60 colleges है और सबकी रैंकिंग के पैरामीटर्स अलग होते हैं। कोई बच्चा जाता है प्लेसमेंट के लिए, कोई जाता है मीडियन के लिए, कोई जाता है लर्निंग एक्सपोजर के लिए, तो कोई भी सेट क्राइटेरिया ऑफ रैंकिंग नहीं है। लेकिन हाँ, इस वीडियो से आपको टॉप 50-60 colleges का आइडिया लग जाएगा, उनके बारे में इंपॉर्टेंट चीजें पता चल जाएंगी जो आपके लिए काफी ज्यादा फ्रूटफुल हो सकती है। सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग, मैंने जो यहाँ पे डेटा लिखा है वो ओवर द टाइम चेंज होता रहता है। कभी कभी ऐसा होता है कि colleges अपनी फीस चेंज कर देते हैं, कभी कभी ऐसा होता है उनके प्लेसमेंट का नया डेटा आ जाता है। तो जो भी colleges मैं बता रहा हूं, किसी भी पर्टिकुलर कॉलेज के बारे में आप डिटेल में जाना चाहते हो तो उस कॉलेज के आप वेबसाइट पे चले जाओ, उस पे हर एक चीज आपको मिल जाएगी, ठीक है। सिमिलरली जब मैं Cutoffs की बात बताऊंगा तो मैं Cutoffs जो बता रहा हूं आपको लास्ट के 3 इयर्स के अकॉर्डिंग बता रहा हूं, प्लस माइनस एक दो परसेंटाइल हो जाती है कट ऑफ में बेस्ड ऑन कि कैसा बच्चों का परफॉर्मेंस रहा है। तो यहां से भी आपको एक बेंचमार्क मिल जाएगा, एक कंप्लीट ओवरव्यू मिल जाएगा एंड काफी ज्यादा क्लैरिटी आपकी डेवलप हो जाएगी। तो सबसे पहले हम लोग बात कर रहे हैं आईआईएम अहमदाबाद की, जो I guess काफी सारे एमबीए एस्पिरेंट्स का एक ड्रीम कॉलेज होता है। तो यहाँ पे जो आपका एडमिशन होता है वो कैट एग्जाम के थ्रू होता है और इसकी जो कट ऑफ रहती है वो भाई एक पर्टिकुलर कट ऑफ नहीं रहती है। आईआईएम अहमदाबाद में भाई 99.5 लाने के बाद भी आपको श्योरिटी नहीं है कि आपको कॉल आएगी और 98 पे भी आपको कॉल आ जाती है। इसका रीजन होता है आपकी प्रोफाइल कैसी है, और प्रोफाइल में आपका काउंट होता है 10th का स्कोर, 12th का स्कोर, आपका ग्रेजुएशन, आपकी जेंडर डाइवर्सिटी क्या है, इसके साथ ही आपका वर्क एक्स कितना और वर्क एक्स के साथ आपकी एकेडमिक डाइवर्सिटी कितनी है। तो ये छह पैरामीटर से आपकी प्रोफाइल मिलती है। इसमें आपका एड ऑन होता है कैट का स्कोर, देन आपका एक कॉम्पोजिट स्कोर बनता है जिसके बेसिस पे आपको कट ऑफ आती है। लेकिन फिर भी अगर आप एक डिसेंट परसेंटाइल लेके आते हो 99 अबव, तो आपके चांसेस ओपन हो जाते हैं आईआईएम अहमदाबाद से कॉल लेने का। इस कॉलेज की जो एवरेज प्लेसमेंट है वो अराउंड 26 टू 27 लैक्स आपकी लग जाती है एंड जो Fee structure रहता है अराउंड 25 टू 26 लाख आपकी टोटल फीस जाती है। जितनी मैं फीस बताऊंगा वो टोटल फीस बताऊंगा कि आपके एमबीए में कितनी फीस यहाँ पे लगने वाली है। आईआईएम अहमदाबाद के बाद अगर मैं बात करूं तो कॉलेज आता है आईआईएम बेंगलोर। आईआईएम बेंगलोर जो है उसकी भी फीस अराउंड 25 टू 26 लाख रहती है। सेम selection process है, कैट का स्कोर प्लस प्रोफाइल, जिसमें आपका 10 12 ग्रेजुएशन, आपका gender diversity, work ex plus academic diversity add on होता है। एंड यहाँ पे भी आपको जो सिलेक्शन होता है वो कैट से ही होता है। Average placement again 25 to 26 lakh रहता है। तो इंडिया के जो टॉप 3 MBA colleges माने जाते हैं ए बी सी, वो तीनों मोर और लेस सेम रहते हैं। और उसके बाद जो इंडिया का बेस्ट कॉलेज होता है आरओआई की टर्म्स में वो है आपका एफएमएच, जिसको हम बोलते हैं faculty of management studies, because इस कॉलेज की जो Fee structure है that is just 2 lakh rupees total MBA की। आपका एग्जाम कैट के थ्रू होता है, परसेंटाइल अराउंड 99 जाती है, 99 के आसपास अगर आप परसेंटाइल ले आते हो तो आपको भाई यहाँ पे एडमिशन मिल जाता है, इंटरव्यू की कॉल आ जाती है एंड average placement अराउंड 26 लाख का है। तो बहुत ही टॉप प्लेसमेंट यहाँ से रहती है, फीस इतनी कम है, इसीलिए ये ड्रीम कॉलेज बन जाता है एमबीए एस्पिरेंट्स का। इसके बाद हम लोग बात कर रहे हैं आईआईएम कलकत्ता की। आईआईएम कलकत्ता की भी जो फीस अराउंड 22 से 23 लाख है। एडमिशन आपका कैट एग्जाम से होता है। अगेन आपका कैट स्कोर प्लस प्रोफाइल दोनों काउंट होते हैं। प्रोफाइल में अगेन सेम क्राइटेरिया है, 10 12 graduation, academic diversity, gender diversity plus work ex plus CAT का स्कोर काउंट होता है एंड आपको यहां से कॉल आती है। जो एवरेज प्लेसमेंट रहता है that is 25 to 26 lakh. एक क्वेश्चन जो बच्चों के माइंड में रहता है, सर मेरी प्रोफाइल बेकार है तो मुझे कॉल ही नहीं आ सकती क्या? ऐसा नहीं होता। अगर आपकी प्रोफाइल बेकार है, एवरेज है, तो आप कैट में अच्छा स्कोर करो, वो आपका स्कोर बाकी चीजों को कॉम्पनसेट कर सकता है। और अगर आपकी प्रोफाइल बहुत अच्छी है तो अगर आपकी 1-2 परसेंटाइल कम भी रह जाती है तो भी आपको कॉल आ सकती है। तो ओवरऑल आपका कॉम्पोजिट स्कोर बेटर होना चाहिए, चाहे वो आप कैट के थ्रू कॉम्पनसेट करो चाहे अपनी प्रोफाइल के थ्रू करो। इसके बाद अगर हम बात करें तो हमारे सामने कॉलेज है आईआईएम लखनऊ। आईआईएम लखनऊ में भी भाई आपका जो एवरेज प्लेसमेंट रहता है वो 24 से 25, आपका एंट्रेंस एग्जाम कैट का होता है। कट ऑफ जो है अगेन यहाँ पे सब्जेक्टिव रहती है, कैट का स्कोर प्लस आपकी प्रोफाइल 90, 94, 96, 98 अलग अलग परसेंटाइल पे बच्चों को कॉल आती है। Fee structure आपका 20 से 22 लाख रहता है। उसके बाद मेरे सामने कॉलेज है XLRI Jamshedpur, one of the best college India का माना जाता है एचआर में। एंड अभी भाई इनकी रिसेंटली जो बीएम वाला है उसकी भी प्लेसमेंट बहुत अमेजिंग जाती है। जो total fees structure that is again 23 to 24 lakh. आपका जो एवरेज प्लेसमेंट है 25 से 26 लाख का रहता है। और इस कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए आपको जैट का एडमिशन टेस्ट देना होता है, जिसको बोला जाता है जेवियर्स एडमिशन टेस्ट। और यहां पे आपकी कट ऑफ आती है अराउंड 96। जितना बेटर परसेंटाइल लाओगे उतना बेटर आपके चांसेस रहते हैं। बट ऑन एंड अराउंड आपकी 96 परसेंटाइल पे एक्सेलराइज से कॉल आ जाती है एचआर और बीएम से, जिसके बाद आपका इंटरव्यू का प्रोसेस कंडक्ट होता है। इसके बाद अगर हम बात करें तो जेबीआईएमएस अगेन इस कॉलेज को आरओआई के लिए काफी अच्छा माना जाता है और इस कॉलेज को सीईओ फैक्ट्री भी बोला जाता है। ठीक है, इस कॉलेज में एडमिशन जो होता है वो आपका सीईटी के थ्रू होता है, सीमैट के एग्जाम के थ्रू होता है। और आपको जो परसेंटाइल चाहिए होती है वो चाहिए होती है 99.9 परसेंटाइल। अगर आप महाराष्ट्र से हो तो कंपैरेटिवली आपकी कम कट ऑफ रहती है क्योंकि महाराष्ट्र का यहाँ पे कोटा रहता है। और जो टोटल फीस है that is around 6 lakh rupees और एवरेज प्लेसमेंट 21 से 22 लाख इस कॉलेज की रहती है। इसके बाद अगर हम बात करें तो हमारे सामने कॉलेज आता है आईआईएम कोझिकोड। इसकी भी जो Fee structure है that is around 20 lakhs. Entrance exam आपका कैट का होता है। अगेन आपका जो कट ऑफ रहता है वो कैट स्कोर प्लस प्रोफाइल रहता है। तो जितने भी आईआईएम्स हैं उसमें भाई आपका जो कट ऑफ रहता है वो कैट स्कोर प्लस प्रोफाइल रहता है। और प्रोफाइल में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, तो वो सारी चीजें काउंट होने के बाद आपका कॉम्पोजिट स्कोर के बेसिस पे इंटरव्यू की कॉल दी जाती है। जो एवरेज प्लेसमेंट है that is around 23.8 lakh, 23, 24 lakh की इसकी प्लेसमेंट चलती रहती है। तो ऑन एंड अराउंड आप अच्छी प्लेसमेंट यहां से एक्सपेक्ट कर सकते हो। इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो एक बहुत टॉप इंस्टीट्यूट है वो है SP Jain institute of management and research. इस कॉलेज में जो टोटल फीस रहती है वो अराउंड 19 से 20 लाख आपकी टोटल फीस पड़ जाती है। यहाँ पे आपका जो एडमिशन होता है वो कैट के कट ऑफ के बेसिस पे भी होता है।
एंड आपका कैट कम प्रोफाइल के बेसिस पे भी होता है। तो प्रोफाइल में आपकी सारी चीजें मेंशन होती है, आपने क्या लीडरशिप रोल करे हैं, और अगर आपकी प्रोफाइल बहुत अच्छी होती है तो आपका इंटरव्यू पहले ही हो जाता है, फिर आपको कैट में सिर्फ 85 परसेंटाइल लाना होता है एंड आपकी सीट कंफर्म हो जाती है। अगर आपकी प्रोफाइल एवरेज है तो फिर ये सेकंड राउंड ऑफ कॉल देते हैं और वो कॉल आती है जब आपका कैट का स्कोर आता है। तो कैट में अगर आपका 95 से ऊपर स्कोर आया है तो फिर आपको एसपी जैन से कॉल आने के चांसेस बन जाते हैं। यहाँ पे दोनों एग्जाम से आपका एडमिशन हो सकता है, कैट से भी और जीमैट से भी। पहले ये कॉलेज जैट का स्कोर भी एक्सेप्ट किया करता था, बट अब ये जैट का स्कोर एक्सेप्ट नहीं करता है। तो एवरेज प्लेसमेंट इस कॉलेज की भी वन ऑफ द टॉप रहती है, 25 से 26 लाख की प्लेसमेंट आपकी यहां से लग जाती है। इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो MDI मैनेजमेंट डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट जो आपका गुड़गांव में है, इसका जो Fee structure है दैट इज 23 से 24 लाख। कैट के थ्रू आपका एडमिशन होता है एंड आपका जो एवरेज प्लेसमेंट रहता है वो 23 से 24 लाख रहता है। The good part about MDI is कि आज से दो साल पहले तक भाई यहाँ पे 97 98 परसेंटाइल पे बच्चों को कॉल आती थी इंटरव्यू पे, but last year onwards 90 plus percentile पे भी कॉल आने लगी अगर आपकी प्रोफाइल थोड़ी स्ट्रांग है। तो अगर आपकी प्रोफाइल अच्छी है तो आप 90, 92, 94 पे भी अपनी कॉल एक्सपेक्ट कर सकते हो, और अगर आपकी प्रोफाइल एवरेज है तो 96, 97 के ऊपर आपको एमडीआई कॉल करेगा। एमडीआई के बाद अगर हम लोग बात करें तो आईआईएम इंदौर, आईआईएम इंदौर में भी आपका कैट स्कोर प्लस प्रोफाइल से एडमिशन होता है। एवरेज प्लेसमेंट अराउंड वही 23-24 लाख का रहता है। जो टोटल Fee structure है दैट इज अराउंड 17 टू 18 लाख। इसके बाद अगर हम बात करें तो आईआईएफटी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉलेज बन जाता है क्योंकि यहाँ पे जो आपकी एमबीए होती है वो आईबी में होती है, इंटरनेशनल बिजनेस में होती है। तो अगर आप भाई फॉरेन ट्रेड पढ़ना चाहते हो, इंपोर्ट एक्सपोर्ट, इंटरनेशनल पॉलिसीज, इन सब सब्जेक्ट एरियाज की नॉलेज गेन करना चाहते हो तो this is a very good opportunity. और यहाँ पे आपकी जो Fee structure रहती है वो समवेयर अराउंड 17 टू 18 लाख का रहता है एंड आपका जो एवरेज प्लेसमेंट है वो आपका 21 से 22 लाख का रहता है। जो आपकी कट ऑफ रहती है वो आपकी कट ऑफ हर साल वेरी करती है क्योंकि IFT is known to make changes in their exam. तो भाई लास्ट ईयर अगर मैं बात करूं तो 100 में से इन्होंने ओवरऑल स्कोर दिया था और उसमें 100 में आपका आईएफटी का स्कोर भी था, साथ में आपकी इन्होंने प्रोफाइल भी काउंट की थी। तो जो कट ऑफ रही थी वो टोटल आपको 43.5 मार्क्स चाहिए थे आउट ऑफ 100 और इस 100 में आपका आईएफटी का स्कोर, आपकी प्रोफाइल सब कुछ काउंट होके उनके वेटेज थी और उसके अकॉर्डिंग आपका फाइनल स्कोर बना था। आईएफटी का एक और कैंपस है कोलकाता और एक और कैंपस है आंध्र प्रदेश। सारे कैंपसेस अच्छे हैं बट जो बेस्ट कैंपस माना जाता है वो माना जाता है आईएफटी दिल्ली का। इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो NITIE Mumbai, this is a very good college. यहाँ पे जो कट ऑफ रहती है वो 97 परसेंटाइल रहती है। कैट के थ्रू आपका एडमिशन होता है। टोटल जो Fee structure है वो अराउंड 13 टू 14 लाख एंड आपका एवरेज प्लेसमेंट 20 से 21 लाख का हो जाता है। तो अच्छा कॉलेज है, आरओआई के लिए भी अच्छा है, तो इस कॉलेज को भी आप target कर सकते हो। इसके बाद हमारे सामने कॉलेज है आईआईटी बॉम्बे। भाई बीटेक के लिए काफी ज्यादा नोन है और एमबीए में भी ओवर द ईयर्स ये भाई काफी अच्छे से ग्रो कर रहा है। इसका जो ओवरऑल फीस रहता है वो अराउंड 8 टू 9 लाख रहता है एंड इसका जो एडमिशन होता है वो कैट के थ्रू होता है। कट ऑफ आपकी मिनिमम 90 परसेंटाइल रहती है, लेकिन जो आपको कॉल आती है वो 97 98 पे कॉल बनती है और जो एवरेज प्लेसमेंट है वो 20 से 21 लाख की यहाँ पे रहती है। इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो NMIMS Mumbai, NMIMS के काफी सारे कैंपसेस है but Mumbai campus is the best one. इसकी जो टोटल फीस रहती है वो 20 से 21 लाख की रहती है अराउंड 2 इयर्स। जो इसका एडमिशन होता है वो एनमैट के एग्जाम के थ्रू होता है और एनमैट के एग्जाम में आपकी कट ऑफ वेरी करती है, बट लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग 235 प्लस मार्क्स पे आपको कॉल आ गई थी एनएमआईएमएस मुंबई के। हाँ, सेक्शनल कट ऑफ भी रहती है, वो सेक्शनल आपको तीनों सेक्शन में स्कोर करना होता है, उसके बाद आपको यहाँ से कॉल आती है। एनमैट आपका एक अडेप्टिव एग्जाम होता है जिसमें हर गलत क्वेश्चन के बाद आपके क्वेश्चन चेंज होते हैं, सही क्वेश्चन के बाद आपके क्वेश्चन डिफिकल्ट होते हैं और उसी बेसिस पे आपकी मार्किंग भी होती है। जो एवरेज प्लेसमेंट है that is around 18 to 19 lakh. इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो आईआईएम रांची, आईआईएम रांची में भी आपको जो एडमिशन होता है वो कैट के थ्रू होता है। 95 प्लस परसेंटाइल अगर आप ले आओ तो यहाँ से आपकी कॉल बन जाती है मोर और लेस एंड आपको जो Fee structure रहता है वो 15 से 16 लाख रहता है, एवरेज प्लेसमेंट 14 से 15 लाख का है। इसके बाद आईआईएम त्रिची का हमारे सामने ऑप्शन है जिसका Fee structure अगेन 13 से 14 लाख है, एवरेज प्लेसमेंट आपका 14 से 15, कैट के थ्रू आपका एडमिशन होता है और 95 प्लस परसेंटाइल पे आप यहाँ पे कॉल एक्सपेक्ट कर सकते हो। देन हमारे सामने आईआईटी दिल्ली का ऑप्शन आ जाता है। जैसे आईआईटी बॉम्बे है उसी तरह से आईआईटी दिल्ली भी ओवर द इयर्स काफी ज्यादा ग्रो कर रहा है। Fee structure around 9 to 10 lakh रहता है, 90 प्लस आपको मिनिमम परसेंटाइल चाहिए, लेकिन कॉल आने के लिए 97 98 पे कॉल बनती है और एवरेज प्लेसमेंट अराउंड 18 से 19 लाख का मिल जाता है। इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो SIBM Pune, SIBM Pune again एक काफी अच्छा कॉलेज है और इसमें आपका एडमिशन होता है स्नैप के एंट्रेंस के थ्रू। तो स्नैप के एंट्रेंस एग्जाम में अगर आप 98 प्लस परसेंटाइल ले आओ तो आपकी भाई यहाँ पे एंट्रेंस की कॉल बन जाती है, इंटरव्यू की कॉल बन जाती है एंड इस कॉलेज का Fee structure 20 से 21 लाख का आपका Fee structure रहता है, लेकिन प्लेसमेंट भी अगर आप देखोगे सो 19 से 20 की मिल जाती है, which makes it a decent option. ठीक है, एसआईबीएम पुणे के बाद बात करूं तो एससीएमएचआरडी पुणे, ये इंडिया का one of the best college HR के लिए माना जाता है। तो ये अगर आप एचआर में करियर बनाना चाहते हो तो इसको आप एक्सप्लोर कर सकते हो। जो टोटल Fee structure है that is 18 to 19 lakh. Again आपका सिलेक्शन स्नैप के थ्रू होता है और स्नैप में अगर आप 96 प्लस परसेंटाइल लेके आते हो तो आपकी इंटरव्यू की कॉल बन जाती है और एवरेज प्लेसमेंट अराउंड 16 से 17 लाख का रहता है। तो एचआर के लिए काफी अच्छा कॉलेज है जिसको आप एक्सप्लोर यहाँ पे कर सकते हो। इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो टिस मुंबई, अगेन एचआर का one of the best college है इंडिया का। आरओआई की टर्म्स में भी one of the best college है बिकॉज इनका जो फ्लैगशिप कोर्स है, टिस आपको एमबीए नहीं कराता, ये एमए कराता है और एमए ये बहुत सारी स्ट्रीम में कराता है जिसमें सबसे पॉपुलर है इनका एचआरएम।
ठीक है, ये इसलिए इतना पॉपुलर कोर्स है बिकॉज यहाँ से टॉप कॉर्पोरेट आपके सेलेक्ट करके लेके जाते हैं। तो टोटल जो आपका Fee structure है that is 2 to 3 lakh. जो एंट्रेंस एग्जाम आपका होता है वो होता है टिसनेट का, जो इनका बेसिक एग्जाम होता है, और इसके बाद जिस कोर्स में आपने अप्लाई करा है उसका एक कोर्स होता है अगर आपने टिसनेट को क्वालिफाई कर। जैसे अगर आप एचआरएम में जाते हो तो टिसनेट के बाद आपका एग्जाम होता है टिसमैट का, ठीक है। अदरवाइज आपका टिसपैट का पेपर होता है जिसमें आपका वो पर्टिकुलर स्ट्रीम जो आपने सेलेक्ट की है उसका एग्जाम देना होता है। लेकिन फर्स्ट क्राइटेरिया आपका टिसनेट का एंट्रेंस एग्जाम है जिसमें भाई आपको 70 से 75 स्कोर करना पड़ता है आउट ऑफ 100, तब जाके आपकी कट ऑफ क्लियर होती है। एंड एवरेज प्लेसमेंट बहुत अमेजिंग है, 18 टू 19 लाख की आपकी जॉब लग जाती है। तो आप देख सकते हो आरओआई कितना ज्यादा हाई है। इसके बाद मैं अगर बात करूं तो आईआईएम रायपुर मेरे सामने ऑप्शन है जिसका Fee structure अराउंड 14 टू 15 लाख है। कैट के थ्रू आपका एडमिशन होता है एंड आपकी जो कट ऑफ रहती है वो 95 प्लस परसेंटाइल के अराउंड रहती है। जो एवरेज प्लेसमेंट है वो अराउंड 15 टू 16 लाख आपकी लग जाती है। देन हमारे सामने ऑप्शन आता है आईआईएम रोहतक का। अगेन आपका एवरेज प्लेसमेंट 13 टू 14 लाख है, एंट्रेंस आपका कैट एग्जाम रहता है, कट ऑफ मोर और लेस 95 परसेंटाइल रहते हैं, Fee structure आपका 15 टू 16 लाख का रहता है। फिर हमारा आईआईएम उदयपुर आता है। आईआईएम उदयपुर में भी आपका एवरेज प्लेसमेंट 13 टू 14 लाख है, कैट के थ्रू आपका एडमिशन होता है एंड आपका जो Fee structure है वो आपका 14 टू 15 रहता है। फिर हमारा आईआईएम काशीपुर है जिसका जो Fee structure है that is around 9 to 10 lakh rupees, 90 percentile पे आपको कॉल आ जाती है एंड जो आपका एवरेज प्लेसमेंट रहता है वो रहता है 12 से 13 लाख का। देन अगर हम लोग बात करें तो आईएमटी गाजियाबाद, अगर आप मार्केटिंग में जाना चाहते हो तो मार्केटिंग का one of the best college I M I, IMT Ghaziabad को बोला जाता है। इसमें एडमिशन के लिए आप कैट, जैट, जीमैट किसी से भी जा सकते हो। जो कट ऑफ रहती है वो 90 परसेंटाइल रहती है। आप तीनों एग्जाम में किसी में भी 90 परसेंटाइल ले आओ, आपको यहाँ से कॉल बन जाती है। 18 से 19 लाख का आपका Fee structure रहता है एंड जो आपका एवरेज प्लेसमेंट है दैट इज 12 टू 13 लाख। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो आईएमआई दिल्ली, आईएमआई दिल्ली में भी आप एडमिशन ले सकते हो। अगर आप फाइनेंस में करियर बनाना चाहते हो तो आईएमआई दिल्ली फाइनेंस का काफी अच्छा कॉलेज माना जाता है। इसके साथ ही इनका भाई एचआर का कोर्स है जो धीरे-धीरे काफी ग्रो कर रहा है, तो उसके लिए भी आप यहाँ पे एक्सप्लोर कर सकते हो। आपका एडमिशन कैट के थ्रू होता है, कट ऑफ अराउंड 88 परसेंटाइल रहती है और आपकी एवरेज प्लेसमेंट 12 टू 13 लाख की रहती है। जो टोटल Fee structure है दैट इज फ्रॉम 19 टू 20 लैक्स। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो एक्सआईएमबी भुवनेश्वर अगेन एक डिसेंट कॉलेज है, अच्छा कॉलेज है, जिसमें एडमिशन के लिए आप CAT, XAT, X G M T, GMAT किसी के भी थ्रू जा सकते हो। जो एवरेज कट ऑफ रहती है वो 90 परसेंटाइल रहती है एग्जाम में। आपकी एवरेज प्लेसमेंट 15 टू 16 लाख लग जाती है एंड टोटल जो Fee structure रहता है दैट इज अराउंड 19 टू 20 लाख। इसके बाद अगर हम लोग देखें तो आईआईटी रुड़की का जो कैंपस है वो भी भाई काफी ज्यादा पॉपुलर हो रहा है ओवर द इयर्स। तो आईआईटी जो है वो धीरे-धीरे एमबीए में अपना ब्रांड सेटअप कर रहे हैं। इस कॉलेज का जो टोटल Fee structure है दैट इज 10 टू 11 लाख रुपीस। आपका कैट से एडमिशन होगा, अराउंड 94 परसेंटाइल कट ऑफ रहते हैं और एवरेज प्लेसमेंट भी समवेयर अराउंड 10 टू 11 लाख आपका लग जाता है। सिमिलरली आईआईटी मद्रास की बात करें तो 8 टू 9 लाख का फीस रहता है, 96 के आसपास कट ऑफ रहता है एंड 12 टू 13 लाख की आपकी प्लेसमेंट यहाँ पे लग जाते हैं। फिर हमारे सामने ऑप्शन आता है आईआईएससी बेंगलोर। यहाँ पे एडमिशन क्राइटेरिया थोड़ा सा डिफिकल्ट रहता है, आरओआई का बहुत अच्छा कॉलेज ये माना जाता है।
Indian Institute of Sciences, यहाँ पे जो टोटल Fee structure है that is 2 lakh rupees. CAT, GMAT, GATE के थ्रू आप जा सकते हो। 95 परसेंटाइल आपकी कट ऑफ रहती है एंड 24 से 25 लाख का एवरेज पैकेज है, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें तो आईआईटी कानपुर, आईआईटी कानपुर का Fee structure कंपैरेटिवली कम है और आपके जो प्लेसमेंट है वो 13 टू 14 लाख की लग जाती है, तो आरओआई के लिए एक अच्छा कॉलेज हम इसको मान सकते हैं। उसके बाद आईआईटी खड़गपुर की बात करें तो आईआईटी खड़गपुर में भी आपका कैट के थ्रू एडमिशन होता है, कट ऑफ अराउंड 90, 92, 94 परसेंटाइल रहती है और आपकी जो एवरेज प्लेसमेंट है वो आपकी 18 टू 19 लाख की लग जाती है। देन हमारे सामने आता है Sydenham Institute of Management Studies, तो सिमश्री जो है ये भी अगेन आरओआई का काफी अच्छा कॉलेज है। टोटल जो Fee structure है वो 2 लाख का रहता है और आपका जो सिलेक्शन होता है सी मैट सी टी के एग्जाम के थ्रू होता है। एंड भाई जितना अच्छा आप स्कोर करोगे, अगर आप सी टी की बात करो तो 99 प्लस आपको लाना होता है तब जाके आपको यहाँ एडमिशन मिलता है और एवरेज प्लेसमेंट आपका 10 टू 11 लाख का रहता है। यहाँ पे भी महाराष्ट्र के बच्चों का कोटा रहता है तो उनकी कंपेरेटिवली कट ऑफ कम रहती है। देन हमारे सामने कॉलेज है I am Shillong, again एक बहुत ही ब्यूटीफुल कैंपस है, काफी ज्यादा अगर आप देखोगे लोकेशन वाइज काफी अच्छा है एंड अगर आप इसका Fee structure देखोगे अराउंड 15 लाख है और एवरेज पैकेज 19 लाख तक जा चुका है। जो कट ऑफ है that is around 95 percentile. CAT exam के थ्रू आपका एडमिशन होता है तो एक अच्छा ऑप्शन है जिसको आप एक्सप्लोर कर सकते हो। फिर हमारे सामने माइका का, अगर आप मार्केटिंग में करियर बनाना चाहते हो या फिर आप पर्टिकुलरली जाना चाहते हो एडवर्टाइजिंग में, आप एडवर्टीजमेंट की इंडस्ट्री में जाना चाहते हो जहां पे आपको डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज के कैंपेन्स बनाने हैं, तो this is a very good opportunity. यहाँ पे जो Fee structure अराउंड 20 लाख का रहता है, cut off 90 percentile and average placement 13 to 14 रहता है। आपको पहले कैट एग्जाम देना पड़ता है और कैट एग्जाम के बाद इनका एक खुद का एग्जाम होता है माई कैट। तो कैट में तो आपकी एक मिनिमम एलिजिबिलिटी होती है, उतना आपने स्कोर कर लिया, फिर जो माइका होता है उसके बेसिस पे आपका यहाँ पे एडमिशन होता है, ठीक है। इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो कॉलेज आता है इरमा गुजरात का, तो ये भी एक अच्छा कॉलेज है। फी 14 से 15 लाख रहती है, कैट जैट के थ्रू आप जा सकते हो, 80 प्लस परसेंटाइल के आपकी कट ऑफ रहते हैं, एवरेज प्लेसमेंट जो आपका रहता है वो 12 टू 13 लाख का रहता है। फिर हमारे साथ में तापमी मणिपाल, ये भी एक डिसेंट कॉलेज है जिसको आप target कर सकते हो। Fee structure आपका 15 टू 16 लाख है। यहाँ पे एडमिशन के लिए आप कैट जैट जीमैट के थ्रू अप्लाई कर सकते हो। कट ऑफ जो है वो 85 परसेंटाइल रहता है एंड एवरेज पैकेज इस कॉलेज से आपका 11 टू 12 लाख का लग जाता है। फिर अगर हम बात करें तो Goa Institute of Management, Goa Institute of Management जो है यहाँ पे भी आप कैट जैट सीमैट के थ्रू एंटर कर सकते हो। जो कट ऑफ रहती है वो लगभग 85 परसेंटाइल रहती है। सीमैट में 95 प्लस पे आपको कॉल आ जाती है, 90 प्लस पे कॉल आ जाती है अगर आपकी प्रोफाइल स्ट्रांग है। एंड Fee structure जो है वो 18 टू 19 लाख का रहता है एंड एवरेज प्लेसमेंट आपका 11 टू 12 लाख का रहता है। उसके बाद हमारे सामने ऑप्शन है ग्रेट लेक। ग्रेट लेक जो है उसका चेन्नई का भी कैंपस है, गुड़गांव का भी कैंपस है। चेन्नई वाला ज्यादा बेटर माना जाता है। यहाँ पे आपका कैट और जैट का एंट्रेंस एग्जाम लगता है एंड यहाँ पे अगर आपकी 85 परसेंटाइल से ऊपर है तो आपको कॉल आ जाती है एंड एवरेज प्लेसमेंट 10 से 11 लाख का आपका रहता है। इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो आईआईएम जम्मू, आईआईएम जम्मू का जो Fee structure है that is around 13 to 14 lakh, cut off आपका अराउंड 90 परसेंटाइल रहता है एंड एवरेज पैकेज 12 टू 13 लाख का यहाँ पे रहने वाला है। उसके बाद आईआईएम नागपुर की अगर हम बात करें तो आईआईएम नागपुर का भी जो कट ऑफ है 90 परसेंटाइल रहता है, average package around 13 to 14 lakh का आपका लग सकता है। सिमिलरली अगर हम बात करें आईआईएम विशाखापट्टनम कैट के थ्रू अराउंड 90 परसेंटाइल आपको चाहिए, एवरेज पैकेज आपका 12 टू 13 लाख का रहता है। Then IIM Bodhgaya की बात करोगे तो कैट के थ्रू अगेन आपका 90-95 पे आपकी कॉल बन जाती है एंड एवरेज पैकेज आपका अराउंड 10 लाख का रहता है। उसके बाद हमारे सामने ऑप्शन आता है DFS which is department of financial studies, जिसको आरओआई की टर्म में बहुत स्ट्रॉन्ग माना जाता है क्योंकि इसकी टोटल फीस है सिर्फ 50,000 रुपीस और आपका कैट के थ्रू एडमिशन होता है। कैट में 95-96 परसेंटाइल आने पे आपको यहाँ एडमिशन मिलता है और एवरेज पैकेज जो आपका रहता है वो रहता है 12 से 13 लाख का। डीएफएस के बाद एक और अच्छा कॉलेज जिसका आरओआई काफी स्ट्रॉन्ग है वो है दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स, जिसका Fee structure भी अराउंड 40,000 रहता है। कट ऑफ आपके 93 से 94 परसेंटाइल रहती है कैट एग्जाम में और आपका जो एवरेज पैकेज है वो है आपका 9 से 10 लाख। इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो हमारे सामने ऑप्शन आता है केजे सोमाया का। तो केजे सोमाया का जो Fee structure है that is 11 to 12 lakh. यहाँ पे एडमिशन के लिए आप काफी सारे एंट्रेंसेस से जा सकते हो, CAT, XAT, CMAT, CET, 85 percentile के आसपास आपकी कट ऑफ रहती है और अगर आप कॉलेज में डिसेंट परफॉर्म करो तो 10 टू 11 लाख का आपका एवरेज पैकेज यहाँ पे लग जाता है। केजे सोमाया के बाद बात करें तो यूबीएस चंडीगढ़, जिसका अगेन आरओआई स्ट्रॉन्ग है, अराउंड बाई टोटल आप देखोगे 70,000 से 1 लाख की फीस रहती है, 90 से 92 परसेंटाइल कट ऑफ रहती है और एवरेज पैकेज आपका 9 से 10 लाख का लग जाता है। इसके बाद हमारे सामने ऑप्शन है वेलिंगकर मुंबई। यहाँ पे भी जो आपका Fee structure है 11 टू 12 रहता है, इसमें भी आप कैट, जैट, सीमैट, सीटी के थ्रू एंटर कर सकते हो। कट ऑफ अराउंड 80 परसेंटाइल रहती है और एवरेज पैकेज आपका 9 से 10 लाख का यहाँ पे लग जाता है। Then हमारे सामने ऑप्शन आता है 4 न्यू दिल्ली, जो 4 आपका इंस्टीट्यूट है, यहाँ का जो Fee structure है that is 16 to 17 lakh rupees. आपके एंट्रेंस एग्जाम जो होते हैं वो कैट और जैट से एडमिशन लेता है। आपकी जो कट ऑफ रहती है वो है 85 परसेंटाइल एंड जो आपका एवरेज पैकेज है वो भी आपका 10 से 11 लाख का लग जाता है। ठीक है, तो ये मैंने जो आपको colleges बताए हैं, ये मैंने आप, अराउंड मैंने आपको 50 टॉप इंस्टीट्यूट्स बताए हैं मेरे अकॉर्डिंग जो आप target कर सकते हो। इसके अलावा कुछ और colleges भी हैं जो डिसेंट है जिनको आप target कर सकते हो, जो आप 50 से 60 की रैंकिंग में रख सकते हो। जैसे बाकी जो आईआईएम्स बचे वो हो गए, then आपका आईएफएमआर चेन्नई हो गया, then आपका Lal Bahadur institute of management हो गया जो आपका द्वारका दिल्ली में है। उसका जो आपके एनआईटीज है यहाँ पे भी धीरे धीरे ग्रोथ हो रही है। उसके बाद आपका SRCC college, Shri Ram college of commerce, यहाँ से अगर आप जीबीओ का प्रोग्राम देखते हो तो आरओआई की टर्म्स में भी अच्छा है। टोटल आपका 3.2 लाख का फीस है और एवरेज पैकेज आपका अराउंड 8 टू 10 लाख यहाँ पे लग जाता है। Then Nirma is also a decent option. फिर आप F M S B H U target कर सकते हो जिसका भाई अगेन आरओआई स्ट्रॉन्ग है, ये भी आप target कर सकते हो। फिर BIMTech Noida is a good option जिसको आप target कर सकते हो। Then आपके सामने जाइम आ जाता है, देन आपके सामने लिबा और बिट्स पिलानी। तो ये भी कुछ इंस्टीट्यूट्स हैं जो आप एज बैकअप अपनी लिस्ट में लिख सकते हो। और यहाँ से भी अगर आप अच्छा परफॉर्म करते हो, कॉलेज में टॉप ट्वेंटी थर्टी में रहते हो, तो और अच्छी प्लेसमेंट यहाँ पे सीक आउट कर सकते हो। तो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी, काफी ज्यादा इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिली होगी। तो ये भाई colleges के नाम लिख लेना। इसके अलावा जैसे जैसे कॉलेज के फॉर्म्स आते रहेंगे, डेट्स आती रहेंगी, कुछ भी अपडेट आएगा तो चैनल पे हम लोग वीडियोस बनाते रहते हैं, तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना ताकि वो वाली इंफॉर्मेशन भी आपको टू द पॉइंट मिलती रहे। इसके अलावा आपको लगता है कोई और कॉलेज है जिसके ऊपर डिटेल्ड वीडियो बननी चाहिए जो इस लिस्ट में कवर नहीं हो पाया है, तो नीचे कमेंट में लिख देना, मैं उस कॉलेज के ऊपर भी रिसर्च करके आपके लिए डिटेल वीडियोस बना दिया करूंगा। So thank you so much, take care and all the best.